देखिए, BJP democracy के गला घोट रही है, तो BJP अब ये चाह रही है कि कोई ऑपोजिशन ही ना रहे। हमें विरोध करने की क्या जरूरत है? उनके BJP के सपोर्टर्स भी कई यहाँ संगठन है, आदिवासी लोग हैं, वो खुद वो लोग विरोध करेंगे। मैं तो समझता हूँ ये UCC हो या polygamy हो, बर्थ कंट्रोल हो, ये BJP का सब Jhumle-Baazi है। देखिए, BJP democracy के गला घोट रही है। अब जहाँ जहाँ BJP शासित राज्य है या BJP के नेता है, आ, उनके घोटाले घोटाले नहीं है। जो ऑपोजिशन पे BJP जो ED, CBI, IT ये सबको लगा के परेशान कर रहे हैं, हर जगह हम देख रहे हैं। तो ये democracy के लिए अच्छी बात नहीं है। और BJP ये ज़बरदस्ती अपना एक छत्री एक तरफा ये चला रही है। अब उनकी राज है BJP की, तो BJP अब ये चाह रही है कि कोई ऑपोजिशन ही ना रहे। अब ED और CBI बोलिए, ये मेरे ख्याल में कोई स्वतंत्र अब वो नहीं रह गया, एजेंसी नहीं रह गया। अब इसके दुरुपयोग कर रहे हैं BJP और ये दुखद बात है। और सब अपोजिशन को मिलकर लड़ना चाहिए इसके खिलाफ। पहले लाने दीजिए क्या ला रहे हो, अभी तो सेशन शुरू होगा पाँच तारीख से, अब पता नहीं वो क्या लाएंगे। अब लाने दीजिए, हमें विरोध करने की क्या जरूरत है? उनके BJP के सपोर्टर्स भी कई यहाँ संगठन है, आदिवासी लोग हैं, वो खुद वो लोग विरोध करेंगे, उनमें polygamy है। अब BJP के जो सपोर्टर्स है, अब आदिवासी जो यहाँ आके है मूल निवासी, आ, कई संगठन में कई जात में उनमें खुद polygamy उनमें है। आ, तो आ, पहले लाने दीजिए BJP को, हमें उसको विरोध करने से पहले मैं समझता हूँ BJP के अंदर से ही उसका विरोध हो जाएगा। BJP के पता नहीं कितने नेता है जो polygamy के शिकार है, वो खुद इस पे फंसे हुए हैं। तो पहले लाने दीजिए, हम उसको देखेंगे, फिर बाद में बात करेंगे। पहले लाने दीजिए उसका क्या उनका मतलब है। अब जब BJP के लोग ही polygamy में फंसे हुए हैं, मैं जैसे कि कह रहा था BJP का नेता है वो अभी डिमा हसाओ में आया था, BJP का कोई उस काउंसिल का मेंबर था, वो polygamy के दो दो तीन तीन बीवी उसके पास है। तो बहुत सारे इस तरह के उनके होंगे जिनके पास उनके पास है ये सब मसला। अब आ, मैं नहीं समझता हूँ कि किसी को टारगेट कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं। आप टारगेट कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं वो पहले लाने दीजिए, फिर हम देखेंगे उसको। नहीं नहीं, इस बिल को अभी लाए नहीं, कोर्ट में मूव की बात तो उस वक्त आती है। आप पहले लाने दीजिए वो क्या लाते हैं। मैं तो समझता हूँ ये UCC हो या polygamy हो, बर्थ कंट्रोल हो, ये BJP का सब Jhumle-Baazi है। इनकी नीयत साफ नहीं है। इनको अगर ये सब पे अगर कंट्री के भला के लिए कोई काम करना तो पार्लियामेंट में इस बिल को लाए, वो पार्लियामेंट में लाके, पार्लियामेंट चूंकि पूरे भारत के सभी स्टेट के लिए है, वहाँ हर स्टेट के हर पार्टीज के मेंबर्स है, वह डिस्कशन करे इसकी जरूरत है या नहीं है, खूब वह डिस्कशन हो, फिर अगर जरूरत नहीं है तो रिजेक्ट हो जाए, जरूरत है तो पार्लियामेंट में पास हो जाएगा, तो पूरे इंडिया के हर स्टेट के लिए हर किसी के लिए पास होगा। तो यहाँ Assam के मुख्यमंत्री कभी बोलते हैं कि हम कुछ ला रहे हैं, इसके लिए जो है यहाँ के ट्राइबल लोग इससे अलग होगा। आ, कोई स्कीम लाते हैं उसमें बोलते हैं कि अगर नॉन ट्राइबल्स के पास तीन बच्चे होगा उससे ज्यादा होगा नहीं मिलेगा, अगर ट्राइबल्स के पास तीन से भी ज्यादा होगा तो उनको मिलेगा। तो खुद ही वो ब्रेक कर रहे हैं। UCC की बात करते हैं, वो UCC खुद ब्रेक करते हैं। polygamy वाली बात वो करते हैं, खुद उनके घर में उनके मेंबर्स उनके फॉलोअर्स में polygamy का बाजार गर्म है। तो ये पहले लाने दीजिए। रहा मसला इस्लाम का, इस्लाम तो एनकरेज नहीं किया, कभी ये नहीं बोला कि दो दो तीन तीन चार चार पांच पांच सात सात शादी करो। हाँ, ऑप्शन है इस्लाम में, आ, इस्लाम में ये एक ऑप्शन है कि किसी के पास एक बीबी है, अगर जरूरत है तो वो दूसरी शादी भी कर सकता है। लेकिन साथ साथ इस्लाम ने, कुरान ने यह भी कहा है कि देखो अगर दो बीवियों के बीच में तुम अगर इंसाफ नहीं कर सकते तो हरगिज दूसरी शादी मत करना। तो उसको ये भी कहा, उसको तंबीह भी की, अगर तुम्हें जरूरत पड़ी तो दो कर सकते हो, देयर इज ऑप्शन, बट अगर तुम जस्टिस नहीं कर सकते तो तुम दूसरी शादी के लिए सोचना भी नहीं। तो इस्लाम ने तो एनकरेज नहीं किया, तो ऐसा नहीं है कि बंद हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ऐसी कुछ बात नहीं है। लेकिन मसला ये है कि पूरे इंडिया में बहुत सारे कास्ट कम्युनिटी के लोग हैं, बहुत सारे ट्राइबल आदिवासी लोग हैं जिनके अंदर polygamy का ये इशू है। आप उनसे बात करें, हर किसी से बात करके अगर समझते हैं कि इसको सुधारना चाहिए फिर बात हो, पार्लियामेंट में बात हो, उसको डिस्कशन हो। तो अभी Assam में कुछ लाएगा, Uttarakhand में कुछ करेगा, यूपी वालों को बोलेगा तुम कुछ करो, फिर गोवा वालों को बोलेगा तुम धड़ल्ले से इसको विरोध करो, तो इससे क्या मतलब होता है।
From breaking news, detailed analysis, in depth interviews, and explainers, follow the Times of India. Subscribe to our YouTube channel. Don't forget to like our videos and hit the bell icon to stay updated with the latest.